तो स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं जो जैक्वार ब्रांड का फ्लोरेंटाइन मॉडल का wall mixer होता है उसकी डिस्टेंस कितनी रहती है, लेग की डिस्टेंस, उसकी हाइट और टोटल हम पूरी चेक करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके पास वाले बेल आइकन को दबा लीजिए और वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो दोस्तों कर दीजिए, क्योंकि आपके लाइक करने से हमें नए वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलती रहती है। तो दोस्तों बात करेंगे जैक्वार मॉडल के फ्लोरेंटाइन मॉडल की। तो दोस्तों इस प्रकार के जो नोब रहते हैं, यानी कि जो राउंड और ऊपर डंडी रहती है, तो इस प्रकार के नॉब जो होते हैं वो फ्लोरेंटाइन मॉडल में आते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे कि फ्लोरेंटाइन मॉडल का आपको टू इन वन एक wall mixer दिख रहा है। इसकी डिस्टेंस की अगर बात करें दोस्तों, वॉल से जो टेप की डिस्टेंस होती है, यानी कि यह जो वॉल में फिटिंग होता है और वो जो जहाँ पर टेप आपको पानी गिरता है, तो ये वाला डिस्टेंस आपको 8.44 यानी कि 9 इंच से थोड़ा सा कम आपको मिलता है। तो अगर आपके 9 इंच की जगह है दोस्तों, यानी कि यहाँ पे आपकी दीवार आने वाली है और यहाँ से यहाँ तक जो मैक्सिमम नल वाला डिपार्टमेंट है वो आपको 9 इंच तक देखने को मिल जाता है। उसके बाद अगर दोस्तों बात करें डिस्टेंस की, तो आपका कितने डिस्टेंस में ये बैठने वाला है। तो दोस्तों मिनिमम जो डिस्टेंस है वो 6.4 इंच है, यानी कि जो आपके दीवार में मिक्सर के पॉइंट दिए हुए हैं, तो इसमें आपकी जो डिस्टेंस है वो अगर 6 इंच की डिस्टेंस है आपके, तो ये जो है बैठ जाएगा। और मैक्सिमम डिस्टेंस की अगर बात करें तो मैक्सिमम डिस्टेंस में आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि 8 इंच तक आपको देखने को मिल रहा है मैक्सिमम डिस्टेंस, यानी कि जो मैक्सिमम डिस्टेंस आपकी जो है अगर 8 इंच रहेगी और मिनिमम आपकी 6 इंच से सिक्स पॉइंट फोर यानी कि साढ़े छः इंच तक रहेगी, तो ये फ्लोरेंटाइन मॉडल का आप wall mixer बिठा सकते हैं। उसके बाद अगर दोस्तों बात करें एमआरपी की, तो फ्लोरेंटाइन मॉडल का जो जैक्वार का फ्लोरेंटाइन मॉडल wall mixer है उसकी एमआरपी पाँच हज़ार है। तो साढ़े चार से पाँच हज़ार के बीच में आपको मार्केट में डिस्काउंट के साथ मिल जाएगा। तो अगर आप ऑनलाइन ख़रीदना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको इस प्रोडक्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां जाके आप खरीद सकते हैं। तो दोस्तों जो डिस्टेंस है वो आपको सब पता चल गया, 6.4 इंच के आसपास जो मिनिमम है और मैक्सिमम अगर आप, आपके जो होल रखा हुआ है वो आठ इंच तक है, तो आपको जैक्वार फ्लोरेंटाइन wall mixer आराम से बिठा सकते हैं। और जो साढ़े आठ से नौ इंच तक आपको दीवार से बाहर जो आता है wall mixer आता है। उसके बाद में हम दोस्तों अगले वीडियो में हम डाइवर्टर के बारे में भी बात करेंगे। डाइवर्टर आपको कौन से ब्रांड का लेना सही रहेगा, कौन से ब्रांड में अच्छी वारंटी और अच्छा आपको मिल जाता है। तो दोस्तों इस वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो कर दीजिए। आज हमने बताया कि जैक्वार ब्रांड के wall mixer की जो साइज़ रहती है वो कैसी रहती है। तो इस प्रकार का दोस्तों आपको wall mixer देखने को रहता है। टू इन वन और three in one wall mixer में सेम ही साइज़ रहती है, तो इस प्रकार की ये आपको देखने को मिलता है। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसे लगे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक नहीं किया तो कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलेंगे एक और नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।